तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो स्टूडेंट, इस वीडियो में class 10 English 2022 board exam के लिए पूरा 70 में 70 नंबर आप लोगों का पूरा क्लियर हो गया है। और 2022 board एग्जाम के स्टूडेंट हैं, class 10 की तैयारी कर रहे हैं, तो इसको जरूर इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट देखिएगा, पूरा 70 में 70 मार्क्स आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऐसे ही डेली वीडियो आएंगी और हर एक वीडियो में पूरा का पूरा सोल्यूशन आपको मिलेगा,
जो कि 2022 board exam के लिए होने वाला है। ठीक है, किसके लिए? 2022 board exam के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो कि 2022 board exam में जो प्रश्न पूछा जाएगा। और मेरे प्यारे विद्यार्थियों बता दूं कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को प्रोज के भी आप लोगों को कंप्रहेंशन बताने वाला हूं, क्योंकि प्रोज के भी पैसेज आते हैं और पोएट्री के भी पैसेज आते हैं। तो प्रोज के भी हम बताएंगे पैसेज और उसके क्वेश्चन आंसर, और पोएट्री के बताएंगे। और साथ ही साथ जैसा कि देख पा रहे हैं हमने बहुत सारा प्रश्न तैयार करके आया है, साथ ही साथ हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी आप लोगों को डिस्कस करने वाले हैं, बहुत सारे प्रश्न। ठीक है, तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट देखिएगा, क्योंकि इंग्लिश न्यू सिलेबस आप लोगों की इस बार आई है और थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा इसमें मार्क्स लाना। ठीक है, तो बेहतर ढंग से तैयारी करनी पड़ेगी आप लोगों को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सबसे पहले हम देखेंगे प्रोज। तो प्रोज के हम देखेंगे पैसेज फॉर कंप्रहेंशन, कि प्रोज के पैसेज कैसे आते हैं और उसके क्वेश्चन कैसे हल करते हैं, क्योंकि प्रोज में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है पैसेज में लोगों को सॉल्व करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और सबसे पहले मैं तो एक ही बात कहूँगा कि जब भी आपके पास प्रोज पैसेज आ जाए, प्रोज का पैसेज आ जाए, तो प्रोज का पैसेज तो बहुत ज़्यादा लंबा होता है, आप लोग भी जानते हैं। जैसे यही पैसेज देख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग है। ठीक है, तो जब भी इस प्रकार के पैसेज आए तो पहले आप इसको एक या दो बार अच्छे से पढ़ना है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसेज उठाया हूँ, बड़ा है लेकिन very very most important passage है। ठीक है, तो सबसे पहले एक या दो बार पैसेज को ध्यान से पढ़ें ताकि आपको पैसेज समझ में आए, उसका अर्थ भावार्थ समझ में आए, तब क्वेश्चन आपको कोई पूछेगा तो आप इसी में से लिख देंगे, क्योंकि इसी में से लिखना होता है। ठीक है, तो चलिए पहले मैं पढ़ता हूँ क्योंकि पैसेज बहुत ज़्यादा लॉन्ग है। कह रहा है कि so in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. Answer the letter, but when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper, but he stuck to his resolution. ठीक है, रिजोल्यूशन हो गया। He asked for money from his employees. He himself gave part of his salary and several friends of his were obliged to do some things for an act of charity. It was charity लिखा है। It was impossible for him uh, gather together the 100 pieces, so he was able to send the farmer only a little more than half.
ठीक है, बस थोड़ा सा बच गया। और he put the money in envelope addressed to Encho and with it letter containing only a single word as a signature, God. तो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट यह पैसेज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बहुत ही प्यारा महत्वपूर्ण प्रश्न है। थोड़ा सा पैसेज बड़ा लेके भाई पेपर में आएगा क्योंकि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत हमने अच्छे तरीके से इसे लिखा है, ठीक है, क्योंकि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट था इसलिए हमने इतना मेहनत किया। अगर इंपॉर्टेंट नहीं रहता मैं बताता, कभी नहीं बताता, लेकिन इंपॉर्टेंट तो बताना पड़ रहा है, चाहे वो जितना भी बड़ा क्यों ना हो कोई भी प्रश्न, अगर इंपॉर्टेंट है तो बताया जाएगा इस चैनल पे आप लोगों को, भले ही लिखने में बहुत हमको समय क्यों ना लग जाए, ठीक है। तो यह पैसेज हो गया ना, ये प्रोज का पैसेज है, तो प्रोज के पैसेज को ध्यान से आपको रीड करना मैं दिखा देता हूँ। वीडियो को डाउनलोड कर लीजिएगा आराम से और इन चीज़ों को नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए पैसेज देगा, अब पैसेज के नीचे आप लोगों को क्या देगा, प्रश्न देगा। इस पैसेज के नीचे क्या रहेगा आपका, प्रश्न रहेगा, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। तो अब देखिए क्वेश्चन किस प्रकार पूछेगा आप लोगों से। तो अब इसके नीचे देखिए क्वेश्चन, अब यहाँ पे देखिए तीन प्रश्न देता है, तीन चार, तीन प्रश्न चार प्रश्न देगा, दो प्रश्न करना होता है। लेकिन इसमें आप लोगों को मैं फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ इस पैसेज से, और पांचों पैसेज पूछे जा सकते हैं, मतलब पांचों में से कोई आ सकता है तीन, ठीक है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सभी क्वेश्चन यहाँ आने चाहिए। देखिए पहला क्वेश्चन है कि why did the post master decided to answer the letter. कह रहा why did the post master decided to answer the letter. कह रहा है कि post master the letter, letter को देखा उन्होंने, तो क्या वो, उसको क्या आंसर, आंसर क्या उन्होंने दिया, बस वो आंसर देने के लिए उन्होंने क्या सोचा, ठीक है। तो ये प्रश्न है जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए तो क्या लिखेंगे, उत्तर बहुत इसका ज़्यादा शॉर्ट होता है, तो आंसर हो जाएगा the post master decided to answer the letter because he did not want to shake the right faith in God, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर पहले के लिए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। और इतना ही फ्रेश और इतना ही सुंदर आप लोगों को लिखना है board एग्जाम में, इससे भी बेहतर आपकी राइटिंग होगी। तो अच्छे से लिखिएगा बहुत, कि ताकि अच्छा मार्क्स मिले, कटपिट नहीं होना चाहिए। देखिए बिल्कुल देखिए राइट्स एपोस्ट्रोफी एस, ये सब कुछ आप लोगों को अच्छे तरीके से देख के तब आपको अच्छे से लिखना है। क्वेश्चन नंबर पहला क्लियर हो गया कि नहीं? चलिए अब पैसेज का क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, कह रहा है which things of the post master were not sufficient to answer the letter. तो देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आंसर कैसे लिखेंगे कि the post masters goodwill ink and paper were not sufficient to answer to letter, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर दूसरे के लिए आंसर हो जाएगा, ये पैसेज का ही क्वेश्चन नंबर दूसरा है, ठीक है, जो कि बहुत ही प्यारा है और इस प्रकार इसका आंसर लिखना है आप लोगों को। तो क्लियर हो गया। और चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ बढ़ेंगे जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पैसेज का ही प्रश्न है तीसरा कि who was determined to complete his resolution, who was determined to complete his resolution. तो आंसर क्या लिखेंगे कि the post master was determined to complete his resolution, बस the post master was determined to complete his resolution, full stop, answer complete. एक एक लाइन का तो आंसर है, आप आसानी से याद कर पाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
How did the post master help Lencho, कह रहा है कि how did the post master help Lencho, post master कैसे सहायता किया, किसकी, लेंचो की। तो देखिए आंसर क्या लिखेंगे, the post master helped Lencho by collecting money from his employees and friend. कह रहा पोस्ट मास्टर ने हेल्प की लेंचो की, उन्होंने कलेक्ट किया था कुछ अपने फ्रेंड से और अपने एम्प्लॉयज से पैसा से इकट्ठा कर कर और लेंचो की मदद किया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 ये कह रहा है जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन नंबर 5 इस पैसेज का है, कह रहा है कि why did the post master send the farmer only a little more than half money. ठीक है, why did post master, post master के द पोस्ट मास्टर द्वारा भेजा गया पैसा फार्मर किसान के पास, तो only a little more than half money, उसका जितना पैसा लिखा था उसका आधा ही पैसा उनको मिला, तो क्या सोचा। ठीक है, तो कह रहा है it was impossible for the post master to gather the hundred pieces, the hundred pieces, so, so के बाद कुछ पॉइंट बचा है इसमें लिख लीजिएगा, so he sent the farmer only a little more than half money. तो ये क्वेश्चन नंबर 5 के लिए यहाँ पे नोट कर सकते हैं, दोनों साथ में मैं ज्वाइन कर दिया, बस इतना ही तो है, नोट कर लीजिएगा, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। तो यहाँ से आपने देखा कि पैसेज आप लोगों को कंप्लीट हो गया। पैसेज किसका, तो प्रोज का, प्रोज का वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट पैसेज था और इसी पैसेज के क्वेश्चन कितने थे, 5 थे और सभी इसी में से लिखा गया था। तब इसे 2 या 3 बार पढ़ेंगे और इसके बाद पेपर में जब ये प्रश्न आएगा पढ़ लेंगे 2-3 बार, इसके बाद आंसर देने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी आप लोगों को। ठीक है, चलिए अब हम देखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसके बाद प्रोज, प्रोज के भी हम देखने वाले हैं पैसेज। ठीक है, अभी है ये मत सोचिएगा कि बस नहीं है, देखिए प्रोज के भी पैसेज है जो कि प्रोज वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट उठाया हूँ इस बार। चलिए तो पहले हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देख लेते हैं। कुछ हम लोग, अ, जो 25 वर्ड में क्वेश्चन लिखे जाते हैं शॉर्ट आंसर के मोस्ट इंपोर्टेंट, मैं उसको उठा लेता हूँ। ठीक है, जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है जो पूछा जाएगा, जिसमें से पहला प्रश्न है, देखिए, how much money did Lencho need, how much money did he get. How much money did Lencho need, how much money did he get. तो क्या उत्तर देंगे, इसका आंसर कैसे लिखेंगे कि लेंचो नीडेड, क्या बोला है, लेंचो नीडेड 100 पीसेस, कह रहा Lencho needed 100 pieces to sow a new crop and feed his family. In the next harvest Lencho got only 70 pieces which was less than he requested to God. ठीक है, रिक्वेस्टेड टू गॉड। तो ये question number short answer type question का क्वेश्चन नंबर पहला है, जो कि इस प्रकार आप लोगों को क्या करना है, लिखना है। इतना ही आंसर 25 वर्ड में हो ही हो गया होगा, कम से कम twenty two, twenty two, twenty तक भी चला जाएगा और 25 के बाद 26, 27 तक जा, अ, 30 तक चल सकता है, उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं लिखेंगे। तो एक कायदा कानून बनाया गया है कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को 25 वर्ड में ही लिखना, तो उतना भी नहीं कि 50 वर्ड में लिख देंगे ताकि नंबर बढ़िया मिल जाएगा, काट के फेंक देंगे सब। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन दूसरा है कि why was Mandela not able to enjoy his limited freedom. कह रहा why was Mandela not able to enjoy his limited freedom. बहुत ही ज़्यादा प्यारा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो आंसर किस प्रकार आप लिखेंगे, तो आंसर लिखेंगे Mandela was not able to enjoy. कह रहा Mandela was not able to enjoy his limited freedom because he knew that people of his country were not free, they were suffering by poverty and racial discrimination. ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर दूसरे के राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह आप लिखेंगे 25 वर्ड में फ्रेश क्लीन, तो आराम से आपको 4 नंबर में से 4 नंबर नहीं तो 3.5 नंबर, 3 नंबर आपको मिलने ही वाला है, ठीक है, आसानी से। तो यहाँ हमने दो महत्वपूर्ण आप लोगों को शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन बता दिया, जो कि, अ, बहुत ही ज़्यादा प्यारा प्रश्न था दोनों, और इसको नोट करके याद करके जाना है, ठीक है। ये कॉपी अलग से बना लीजिएगा, जितना मोस्ट इंपोर्टेंट कराता हूँ हर एक सब्जेक्ट की अलग कॉपी है, उसको पूरा करते रहिए। board एग्जाम नज़दीक आए, सब रिवाइज करके चले जाइए, बस काम बन जाएगा आपका। चलिए अब हम देखने वाले हैं पोएट्री। पोएट्री के पैसेज देखने वाले हैं। पोएट्री का पैसेज पूछा जाता है जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसेज भी हमने उठाया है कि the way a crow, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree, ठीक है। तो ये आपका very very most important poetry है, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है, बहुत ही प्यारा प्रश्न है। अब इससे क्या होता है कि क्वेश्चन दिया रहता है, तो यहाँ 5 प्रश्न बता देता हूँ जो कि board एग्जाम में आपको 3 ही देगा और 3 में से कोई 2 करना होता है, लेकिन आपको प्रैक्टिस के लिए 5 बता रहा हूँ, ठीक है। ये भी बताते साथ चल रहा हूँ कि ताकि कोई दिक्कत ना हो आप लोगों को। तो पहला प्रश्न जैसा कि आप देख रहे हैं जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि what is the name of the poet of this poem. कह रहा है कि what is the name of the poet of this poem. कह रहा है कि इस पोएम के कौन पोएट कवि हैं, बताना है आपको नाम उनका। तो देख लीजिए, the name of the poet is Robert Frost. क्या नाम है उनका? Robert Frost. The name of the poet is Robert Frost, वही कवि लिखे हुए हैं इस पोएट्री को, ठीक है, क्लियर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ। क्वेश्चन नंबर दूसरा है what does the hemlock tree signify. कह रहा what does, does the hemlock tree signify. तो देखिए सिंपल है, इसका आंसर भी सिंपल है कि the hemlock tree signifies death and fear, it does not signify anything positive, ठीक है। The hemlock tree signifies death the tree, it does not signify anything positive, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा का आंसर हो जाएगा, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर। तीसरा प्रश्न है, पांचों प्रश्न तैयार होना चाहिए, पांचों में से कोई तीन दे देगा और दो करना होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, how has the dust of snow affected the poet. How has the dust of the snow affected the poet. तो क्या आंसर क्या लिखेंगे कि the dust of snow charge, the dust of snow charge, अरे change, sorry, the dust of snow changed poet mood from bad to good and gladdened his heart. ठीक है, तो इतना आंसर आपको लिख देना है क्वेश्चन नंबर तीसरे के लिए। क्लियर? क्वेश्चन नंबर तीसरा में कितना आंसर लिखना है, यहाँ तक आपको आंसर लिख देना है। क्लियर होगा ना क्वेश्चन नंबर तीसरा। चलिए, ये किसका चल रहा है, पोएट्री का पैसेज चल रहा है, उसी का एक क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है, और ये सब क्वेश्चन उसी से निकाले गए हैं, ठीक है, सारांश के भाव से। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि where did the crow sit, what did he do. कह रहा है कि where did the crow sit, what did he do. तो आंसर क्या लिखेंगे कि the crow was sitting on a hemlock tree, he shook the tree and ice fell from it. कह रहा the crow was sitting on the hemlock trees, he shook the tree and ice fell from it. ये क्वेश्चन नंबर फोर के लिए राइट आंसर हो जाएगा, इस तरह आपको लिखना है, ठीक है। तो इसी प्रकार बहुत छोटे छोटे प्रश्न है पोएट्री के पैसेज का, आप आसानी से दे पाएंगे उसका उत्तर, ठीक है। कह रहा है कि under which tree was the poet standing, कह रहा under which tree was the poet standing. तो इसका आंसर बस एक लाइन का है कि the poet was under the hemlock trees, under the trees was the poet standing, the poet was under the hemlock trees. ऐसे तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ तक आप लोगों का ये जो पोएट्री का पैसेज था, जो कि तीन पैसेज देगा, दो करना होता है, हमने पांच बताया, पांचों में से कोई दे सकता है तीन, ठीक है। और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आप लोगों को मैं पोएट्री का पैसेज बताऊँ, बहुत वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए कि इस बार, ठीक है, आएगा हंड्रेड परसेंट। इसको तैयार करके जितना मैं हर एक वीडियो में एक एक पैसेज तैयार करूँ, पोएट्री का पैसेज तैयार करूँगा हर एक वीडियो में, तो बीस वीडियो पच्चीस वीडियो बन जाएगी इंग्लिश के, समझ लीजिए बीस सौ पच्चीस क्लियर हो जाएगा आसानी से। बस देख के एक बार चले गए रहेंगे तभी अच्छा मार्क्स ला पाएंगे आप, ठीक है, दो हज़ार बाईस board exam में। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ तक मैं क्लास को समाप्त करता हूँ। जैसा कि आपने देखा कि हमने पहले प्रोज के पैसेज कराया जो कि बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग था, और इसके बाद हमने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी कराया था कि कोई दिक्कत ना हो, आप आसानी से चीज़ें क्लियर कर पाएँ। फिर जस्ट में हम बता रहे हैं पोएट्री के भी क्या पैसेज और इसके क्वेश्चन आंसर विथ सॉल्यूशन के साथ। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और
प्रोज के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसेज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, पोएट्री के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसेज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, और यहाँ पे कंप्लीट द स्पेलिंग वर्ड भी हम आप लोगों के सामने डिस्कस करने वाले हैं, और यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण सेंट्रल आइडिया भी डिस्कस करने वाले हैं। मतलब बहुत सारे प्रश्न मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आई होप आपको अच्छा लगेगा और इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा दो हज़ार बाईस board exam में। इस वीडियो से आप बहुत अच्छा मार्क्स प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो महत्वपूर्ण पैसेज है उसको मैं लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले प्रोज के हम लोग पैसेज देखेंगे। पेपर देने जाएंगे ना, तो पहला पेपर में जो पेपर प्रश्न पत्र पहला प्रश्न होगा वो प्रोज से ही मिलेगा, और प्रोज का ही आप लोगों का पैसेज पहले ही देगा, ठीक है। तो देखिए लिखा है पैसेज फॉर कॉम्प्रहेंशन, तो सबसे ज़्यादा हम लोगों को फोकस पैसेज पे ही करना है, क्वेश्चन आंसर तो याद हो जाएगा, ठीक है। पैसेज बहुत डिफिकल्ट होता है, कैसे पैसेज को सॉल्व करते हैं सब कुछ मैं बताऊंगा, ठीक है।
तो देखिए जब भी आपके एग्जाम में ये पैसेज वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, थोड़ा लॉन्ग है लेकिन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इतना बड़ा पैसेज है, ठीक है, तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसेज है। तो I hope आपको क्लियर हो जाएगा, अच्छे तरीके से समझ में आपको ये पैसेज आ जाएगा, ठीक है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पैसेज जब भी आपके एग्जाम में आता है ना, आप इसको एक या दो बार अच्छे से रीड कीजिए। हमेशा मैं कहता हूँ, ठीक है, जब भी पेपर में आ जाए दो या तीन, तीन से ज़्यादा हो जाए, लेकिन आप इसको रीड करते रहिए, ठीक है। इससे आपको जो पैसेज की कहानी है, कंडीशन है, सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं हम भी। लिखा है कि we who were outlaws not so long ago have today been given the rare a privilege to be host to the nations of the world on your own soil. We thanks all of our distinguished international guests for having come to take profession. Profession लिखा है with the people of our country of what is after all a common victory for justice, for peace, for human dignity. We had at last achieved our political emancipation. We pledged ourselves to liberate all our people from the continuing bondage of poverty, deprivation, sufferings, gender and other discrimination. Never, never and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another, by another. ठीक है, तो यहाँ तक पैसेज मैं एक बार अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ। मैंने पैसेज पढ़ के आपको सुना दिया है, पैसेज यहाँ तक है, ठीक है। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट पैसेज ये, तो इसको ध्यान से देखिए। वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए आप लोग, ठीक है। वीडियो को डाउनलोड कर कर और आराम से इस पैसेज को नोट कर लीजिए। Very very most important passage करा रहा हूँ, ठीक है। ये पैसेज तैयार हो जाना चाहिए 2022 board एग्जाम तक, बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। एक बार हमने पढ़ लिया, एग्जाम में आप दो या तीन बार पढ़ लीजिएगा इसको, हमारे पास समय नहीं है, आप दो तीन बार पढ़ लीजिएगा ताकि आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। अब इस पैसेज के नीचे जस्ट आपको क्वेश्चन पूछेगा और इस क्वेश्चन का आंसर इसी में से लिखना होता है। चलिए दिखाता हूँ आप लोगों को, यहाँ से देखिए क्वेश्चन स्टार्ट हो जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ से पढ़ेंगे और इसी में से आंसर देने की कोशिश करेंगे। और पहला प्रश्न देखिए क्या है कि what privilege did they get, what privilege did they get. एक लाइन का आंसर होता है इसका, मात्र एक लाइन का आंसर बहुत ईजी होता है, याद कर लेंगे। देखिए पहला आंसर क्या है कि they got the privilege to host the nations of the, of the, world on their own soil. जैसा देखें आपने, बस एक लाइन का तो आंसर है। What privilege did they get, तो they got the privilege to host the nations of the world on their own soil. बस इससे बड़ा आंसर नहीं मिलेगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एक एक लाइन का आंसर है, आप आसा-, आसानी से इसको याद कर पाएंगे, ठीक है। पैसेज को देख लीजिए, पैसेज कौन सा है पकड़ लीजिए, फिर बस आंसर तो लिखना होगा, और सिंपल एक एक लाइन का आंसर है। दूसरा प्रश्न देख लीजिए क्या है, Whom did the speaker thanks, who did the speaker thanks, तो आंसर क्या होगा, the speaker thanked all of their distinguished international guest. बस इतना सिंपल है। The speaker thanks all of their distinguished international guest. बस क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर कंप्लीट हो गया। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत आसानी से आप याद कर पाएंगे इसको, तो नोट करते रहिए, आप पढ़ते रहिए इसको अच्छे तरीके से। board एग्जाम तक जाते जाते सारे प्रश्न याद हो जाने चाहिए आपको, ठीक है। What did the people of South Africa achieve at last, what did the people of South Africa achieve at last, तो आंसर क्या लिखेंगे, एक लाइन का आंसर है कि at last they achieved their political emancipation, emancipation, at last they achieved their political emancipation. बस एक लाइन का आंसर। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर तीसरे का आंसर क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है what did they pledge to themselves, what did they pledge to themselves, तो आंसर लिखेंगे they pledge themselves to liberate their people from poverty, deprivation, suffering and other discrimination, ठीक है। They pledge themselves to liberate their people from poverty, deprivation, suffering and other discrimination. बस ये आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर फोर का। आई होप क्लियर हो गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस पैसेज का, ठीक है। पूछा है कि which things will not be experienced again by the people of South Africa, which things will not be experienced again by the people of South Africa, तो आंसर क्या लिखेंगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों, the people of South Africa, the people of South Africa will not experience again to oppressions of on by another. The people of South Africa will not experience again to operation of on by another. Clear हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। तो पांच महत्वपूर्ण प्रश्न है जो, जो कि पैसेज का ही था, ठीक है। तो पैसेज भी आपने नोट कर लिया है। अब पैसेज के नीचे पांच क्वेश्चन पूछा था, आई होप उसको भी अच्छे तरीके से नोट करके याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे तो पोएट्री के, पोएट्री के भी आप लोगों को पूछता है पैसेज। देखिए प्रोज और पोएट्री के फिक्स है, ये देगा ही देगा, ठीक है। तो पोएट्री का पैसेज क्या है, कौन सा महत्वपूर्ण पोएट्री आपको याद करके जाना है, ये वाला पोएट्री का पैसेज, ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि he stuck in vivid stripes, the few steps of his cage on pads of velvet quilts in his cute rage. He stuck in his vivid stripes the few steps of his cage on pad of velvet quilts in his cute rage. Clear हो गया, इसको नोट कर लीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट यह आप लोगों का पोएट्री का पैसेज है। और जस्ट उसके नीचे भी क्वेश्चन पूछता है जो कि आंसर लिखना होता है, ठीक है। इसमें भी मो-, फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, सब इसके अंतर्गत ही रहेंगे। जैसे कि देख पा रहे हैं आप, पहला प्रश्न पहला है who stalk in vivid stripe, कह रहा है कि who stalk in vivid stripe, answer देखिए कितना छोटा है, the tiger stalks in vivid stripe, the tiger stalk in vivid stripe, बहुत ही सिंपल है, तुरंत याद हो गया। Who stalk in vivid stripe, the tiger stalk in vivid stripe, clear. चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा थोड़ा सा बड़ा है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। What are the two qualities of the animals under reference, कह रहा है कि what are the two qualities, कोई दो क्वालिटीज क्या है ऑफ द एनिमल्स की अंडर रेफरेंस, ठीक है, रेफरेंस करके बताइए। तो देखिए आंसर क्या लिखेंगे, the tiger has vivid stripes on his body and soft velvet pad, he looks majestic as the moves slowly and quality in his cage. Clear? The tiger has vivid stripe on his body and soft velvet pads. He look majestic has the as he moves slowly and the qualities in his cage. Clear? चलिए एक क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर आई होप आप क्लियर कर लिए होंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरे का देखिए कितना छोटा सा है कि how are the pets of a tiger, how are the pets of a tiger, answer देखिए कितना छोटा है, the pets of a tiger are velvet soft, the pets of a tiger are velvet soft. Clear? चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा भी क्लियर। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए कितना छोटा है, what mood is the tiger in, what mood is the tiger in, answer क्या है, the tiger is in rage, the tiger is in rage. कितना छोटा प्रश्न है, ठीक है। चलिए लास्ट प्रश्न देख लेते हैं पोएट्री का। Why is the tiger in quiet rage, why is the tiger in quiet rage, तो आंसर क्या लिखेंगे, the tiger is in quiet rage as he is looked and his freedom been curtailed, curtailed है, कर्टेल्ड सी यू आर है, curtailed, he feels helpless hence he is agitated, ठीक है, agitated. The tiger is in cute rage as he is locked in his freedom been curtained, curtailed, he feels helpless hence he is agitated.
क्लियर? ये क्वेश्चन नंबर 5 का। तो ये पोएट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। पोएट्री का पैसेज भी आपने नोट कर लिया, उसके नीचे आंसर था, इसको नोट कर लीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब आ जाते हैं वोकेबुलरी बेस्ड क्वेश्चन पे, ठीक है। वोकेबुलरी कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकेबुलरी पूछेगा 2022 board exam में, तो वो लेकर हम इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। देखिए कंप्लीट द स्पेलिंग, कंप्लीट करना है कि इसका क्या स्पेलिंग होगा, ठीक है। तो देखिए सबका आंसर आपको मिलेगा बहुत अच्छे तरीके से, देखिए ध्यान समझिएगा। अब ये देखिए P dash A dash T A, इसमें क्या हो जाएगा, तब प्लांटेशन होगा इसका मतलब क्या प्लांटेशन। देखिए पी के बाद एल भर लीजिए, पी के बाद क्या भरेंगे एल, ए तो है ही, फिर उसके बाद एन भरेंगे, टी भी है ए भी है, फिर इसके बाद टी भर दीजिएगा, आई है, फिर ओ भर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा आपका प्लांटेशन, क्या हो जाएगा प्लांटेशन हो जाएगा। क्लियर हो गया ना, किसी को दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा में क्या भरेंगे, तो पहले आप पी भर दीजिए, एल तो है, इसके बाद यू भर दीजिए, सी के भी है, फिर ई भर दीजिए, फिर आर, तो क्या हो जाएगा प्लकर, क्या हो जाएगा प्लकर हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लकर हो जाएगा। क्लियर है ना दूसरा काम। चलिए तीसरा एस ओ सी है, ओ भर दीजिएगा, डबल एफ भी है, ई भर दीजिएगा, स्कोप्ड हो जाएगा, ओ और ई भरना है यहाँ पे, ओ और यहाँ पे ई, स्कोप्ड हो जाएगा। क्लियर। चलिए चौथा देखिए, यस तो है, यस के बाद आपको टी भरना है, क्या भरना है टी, फिर ए और टी तो है ही, आई भर दीजिए, ओ भी है, एन, तो स्टेशन हो जाएगा, क्या हो जाएगा स्टेशन हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह आइए यहाँ पे ई, ई है, एक्स भर दीजिएगा, सी आई है तो टी ई भर दीजिए, एक्साइटेड हो जाएगा, क्या हो जाएगा एक्साइटेड हो जाएगा। क्लियर। चलिए तो एक हो जाएगा इसका एक्साइटेड। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट बी, बी तो है, फिर ई ए भर दीजिए, फिर यू भी है, फिर टी आई ए भर दीजिए, एफ बी है, फिर यू भर दीजिए, ब्यूटीफुल हो जाएगा, क्या हो जाएगा ब्यूटीफुल, इसमें क्या हो जाएगा मिला के स्पेलिंग ब्यूटीफुल हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आइए यहाँ पे आगे भरना तो बी भर दीजिए, यू है, यस भर दीजिए, एच बी है, फिर ई भर दीजिए, बसेज हो जाएगा, क्या हो जाएगा बसेज हो जाएगा, क्या हो जाएगा बसेज। फिर लास्ट है आपका तो लेजेंड हो जाएगा, तो आप लोग भी जानते हैं, एल है, ई भर दीजिए, जी है, फिर ई भर दीजिए और एन डी, क्या हो जाएगा लेजेंड हो जाएगा। आई होप क्लियर हो गया होगा, कंप्लीट द स्पेलिंग क्लियर हो गया ना यहाँ तक, बताइए किसी को आपत्ति, किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। होप आपको क्लियर हो गया, अच्छे से आप भर लीजिएगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको फेयर में। चलिए अब महत्वपूर्ण सेंट्रल आइडिया हम देख लेते हैं कि इसके dust of snow, dust of snow chapter के हम लोग इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया देखने वाले हैं, जो कि 4 नंबर के लिए पूछा जाता है। या तो 4 लाइन का पोएम लिखे या तो सेंट्रल आइडिया लिखे। तो इस वीडियो में सेंट्रल आइडिया आपको बता देता हूँ, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कैसे लिखेंगे इसको, इतना ही लिखना है आपको सेंट्रल आइडिया, ठीक है। और किसका है, डस्ट ऑफ स्नो का सेंट्रल आइडिया है।
नोट कीजिए, the poem expresses the significance of small things in changing one's attitude. The poet appreciate the beauty of the snowflakes which changed his mood and saved many previous moments from being wasted away. The crow shakes off the snow dust from the hemlock tree the same way one can shake off the sadness from one's heart. ये आपका सेंट्रल आइडिया है, ठीक है। एक बार हमारे साथ पढ़ लीजिए, पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। एक बार पढ़िए। The poem expresses the significance of small things in changing one's attitude. The poet appreciates the beauties of the snowfall which changed his mood and saved many previous momentum from being wasted away. The crow shakes off the snow dust from the hemlock tree the same way one can shake off the sadness from one's heart. बस क्लियर। तो ये आपका सेंट्रल आइडिया है डस्ट ऑफ स्नो का। दो बार हमने पढ़ लिया, आप हमारे साथ भी पढ़ लिया आपने, इसको एक बार नोट कर लीजिएगा, एक बार board एग्जाम जाते जाते फिर रिवाइज कर लीजिएगा, पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थी। इस वीडियो में आपने देखा हमने प्रोज के इंपॉर्टेंट पैसेज बताया, पोएट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसेज बताया, कंप्लीट द स्पेलिंग भी हमने आप लोगों को अच्छे तरीके से कराया और सेंट्रल आइडिया भी हमने यहाँ पे अच्छे तरीके से बताया। तो इतना सारा क्लियर हो गया होगा आप लोगों को टॉपिक, ठीक है। I hope आपको अच्छा लगा होगा।
तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, उसका पूरा सोल्यूशन मैं लेकर आया हूँ। बस इन प्रश्नों को आप तैयार करके जाइए 2022 board एग्जाम में, ठीक है, और 100% फंसेंगे ये सब। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो आइए वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे पैसेज फॉर कंप्रहेंशन। पैसेज कैसे आता है, उसको सॉल्व करने का तरीका, बेस्ट अप्रोच क्या होनी चाहिए, सब कुछ मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। जैसे ये पैसेज है, पैसेज आपकी एग्जाम में आ जाएगा, ठीक है। पैसेज जब भी देखिए इतना बड़ा पैसेज देगा, पैसेज जब भी दे, एक बात मेरा सुन लीजिए, पैसेज जब भी देना इसको एक या दो बार जरूर से अच्छे से रीड कीजिए, एक या दो बार। जैसे मैं एक बार रीड कर देता हूँ, अब पेपर में आएगा तो आप दो तीन बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। कह रहा है कि one that lovely autumn's day I was accompanied by my daughter Zenani on the podium. Mister de Klerk was first sworn in as second deputy president. Then Thabo Mbeki was sworn in as first deputy president. When it was my turn, I pledged to obey and uh, uphold the Constitution and uh, to devote myself to the well-being of the Republic and its people. ठीक है, तो यहाँ तक इतना बड़ा पैसेज दिया है, इसको आप अच्छे से एक दो बार
रीड कर लीजिएगा बढ़िया से, दो तीन बार रीड करेंगे तो आपको कॉमन कोई वर्ड, स्ट्रक्चर, इसका क्या सेंस कह रहा है, सब कुछ आपको मालूम चल जाएगा एक दो बार अगर अच्छे से रीड करते हैं तो, ठीक है। जस्ट इसके बाद ये पैसेज आपका है, पैसेज के जस्ट बाद आपको क्वेश्चन दिया रहेगा और इसी में से आंसर बना के आपको लिखना होता है, ठीक है। इसी में से आंसर बना के लिखना होता है। मैं सब कुछ बताने वाला हूँ आप लोगों को। जैसे क्वेश्चन फर्स्ट कह रहा कि who accompanied Nelson Mandela on the inauguration, ठीक है, इनॉग्रेशन। तो अब यह प्रश्न आपको दे दिया, अब आपको इस पैसेज में से इस प्रश्न को लिखना है, ठीक है, बिल्कुल। तो देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप इन सभी वर्डों को आप इसमें देखेंगे कि ये सब वर्ड उसमें कहाँ दिखाई दे रहे हैं। तो हमसे पूछा है कि the accompanied Nelson Mandela on the inauguration, तो देखिए यहाँ पे अब अकोम्पनीड देखिए यहाँ पे लिखा accompanied by the daughter Zenani, ठीक है। तो ऐसे ऐसे आप लोगों को छाट के इसमें से लिखना है। तो चलिए मैं बता देता हूँ आंसर किस प्रकार लिखेंगे। देखिए who accompanied Nelson Mandela on the inauguration, तो आप आंसर इसका लिखेंगे कि जेनानी, क्या Zenani the daughter of Nelson Mandela, Zenani the daughter of Nelson Mandela accompanied him on the inauguration, ये आंसर होगा। देखिए यहाँ पे वही था ना, I was accompanied by the daughter Zenani, ठीक है। तो इसी को इस रूप में रूपांतरित करके लिखा है कि Zenani the daughter of Nelson Mandela accompanied him on the inauguration, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर पहला का आंसर है। तो इस प्रकार हम लोग आंसर बना के लिखते हैं, ठीक है। इसके बाद प्रश्न नंबर पहला हो गया ना, पैसेज का प्रश्न नंबर पहला था। इसी प्रकार पैसेज का, उसी पैसेज का प्रश्न नंबर दूसरा आपसे पूछ रहा है कि who took the oath before Mandela and for which post, ठीक है। तो अब इसका आंसर आप किस ढंग से लिखेंगे, तो इसका आंसर लिखेंगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि mister de Klerk and mister Thabo Mbeki took oath before Mandela as a second and first deputy president respectively. ये क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर इस प्रकार आपको लिखना है। देख रहे हैं नए सिलेबस है, नए नए वर्ड्स आपको देखने को मिल रहे हैं, थोड़े याद करने में डिफिकल्ट होंगे, ठीक है, कोई नहीं, याद हो जाएगा आप लोगों को। जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ उसी प्रश्न तैयार करके आप चले जाइए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर हो गया ना, नोट कर लीजिएगा अच्छे से। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, उसी पैसेज का क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि what did Nelson Mandela pledge, what did Nelson Mandela pledge. तो देखिए इसका आंसर लिखेंगे कि he pledge to obey and uphold the constitution and devote himself to his country and people, ठीक है। ये आंसर लिखेंगे कि he pledge to obey the uphold the constitution and devote himself to his country and the people. ये क्वेश्चन नंबर तीसरे के लिए आंसर हो गया। क्लियर, किसके लिए, क्वेश्चन नंबर तीसरे के लिए। अब उसी पैसेज का क्वेश्चन नंबर फोर जो कि लास्ट प्रश्न है, तीन चार प्रश्न देता है, कह रहा है कि who had been appointed for the first deputy president of South Africa, ठीक है। तो आंसर कैसे लिखेंगे आप, mister Thabo Mbeki had been appointed for the first deputy president of the South Africa. ठीक है, इस तरह इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसा आपने देखा कि passage very very most important था, पैसेज के नीचे चार क्वेश्चन दिया था, उसी में से आप लोगों को आंसर लिखना था। ठीक है, हमने लिख भी दिया है, आप लोग क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम बढ़ेंगे क्या लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। क्या बढ़ेंगे? Long very very most important long question, जो कि आप लोगों को बताना है। जल्दी कोई बताता नहीं है लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेकिन मैं बताऊंगा क्योंकि भाई लॉन्ग इंपॉर्टेंट भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब बड़ा तो होगा क्वेश्चन, लॉन्ग इंपॉर्टेंट है तो बड़ा तो होगा, साठ वर्ड में लिखा रहता है तो बड़ा तो होगा। चलिए कोई नहीं, लेकिन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देख लेते हैं, लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Draw a character sketch of Lencho, very most important. ऐसा प्रश्न में उठाया होने वाला प्रश्न वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो हमेशा देगा आपको कि लेंचो का चरित्र चित्रण कीजिए। ठीक है, draw a character sketch of Lencho. तो देखिए ये लेंचो का चरित्र चित्रण करते हैं तो आंसर में सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे? उसका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में लिखेंगे कि Lencho was a poor hard working farmer who was the only bread, bread यहाँ तक लिख लीजिए। लेंचो वाज अ पुअर, क्या लिखा है? Lencho was a poor hard working farmer who was the only bread. इसके बाद उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे लिखिएगा, इस स्लिप में वो स्लिप भर गया है, bread earner of the family. His crops had been destroyed by a hail storm. Full stop के बाद लिखिए, he wrote a letter to God demanding him some financial help. कह रहा है कि वो पत्र लिखते हैं गॉड को और डिमांड करते हैं अपनी फाइनेंशियल हेल्प की सहायता के लिए। He had immense faith in God and believed that God will help him his misery. वो विश्वास करते हैं भगवान पे, वो विश्वास करते हैं भगवान पे कि वो भगवान हमारी क्या करेंगे, मदद करेंगे। ठीक है, तो ये तो इंट्रोडक्शन में था। इंट्रोडक्शन हेडिंग बना के आपको इतना पॉइंट आप लोगों को आराम से लिख देना है। इसमें इंट्रोडक्शन में लिखना था। ठीक है, इंट्रोडक्शन के बाद दूसरी हेडिंग आपको डालना है हार्ड वर्किंग। क्या डालना है? हार्ड वर्किंग हेडिंग डालना है। अब हार्ड वर्किंग में कह रहे हैं कि Lencho worked hard, Lencho worked hard like an animals in his field. Lencho बहुत कठिन काम करते थे, कठिन काम को भी पसंद करते थे, an animals in his field में। He was sad and disappointed by the destruction of the crops, but he was ready to sow his field again. तो क्या लिखेंगे, ये हार्ड वर्किंग में आप लोगों को इतना पॉइंट लिख देना है। ठीक है, किसमें? हार्ड वर्किंग। इंट्रोडक्शन हो गया, दूसरा आपका क्या हो गया, हार्ड वर्किंग हो गया। ठीक है, इसके बाद देखिए तीसरा हेडिंग क्या डालेंगे आप लोग, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तीसरा हेडिंग है आपका ऑप्टिमाइजिक। ठीक है, ऑप्टिमिस्टिक डालना है। अब इसमें हेडिंग में लिखना है कि Lencho was Optimistic by nature, first he believed that he would get good rain, but hailstorm destroyed his field. But full stop, but he did not lose his hope. He believed that God will help him and he will sow his field again. ठीक है, इसके बाद आपको लिखना है he was also quite sure that his letter will reach to God and he will help him. ठीक है, ये ऑप्टिमिस्टिक में डाल देना है इतनी हेडिंग में। एक चौथी हेडिंग है, तीसरी हेडिंग, पहला इंट्रोडक्शन, दूसरा हार्ड वर्किंग, तीसरा ऑप्टिमिस्टिक। ठीक है, इसके बाद चौथी हेडिंग डालना है आपको फेथ इन गॉड। क्या डालना है? फेथ इन गॉड। अब इसमें लिखना है फेथ इन गॉड में कि Lencho optimistic nature was based on his firm faith on God. He believed that God is watching everything and, uh, no one, यहाँ पे लिखा है नो वन, ठीक है, क्या लिखा है नो वन, यहाँ दिखा देता हूँ इसमें no one will die of hunger. God will send him the money to sow his field again and fill his family till the crops comes. ठीक है, तो ये आपको किसमें फेथ इन गॉड में हेडिंग में ये था, तो फेथ इन गॉड हेडिंग डाल के इतना आपको लिख देना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग है, क्योंकि लॉन्ग इंपॉर्टेंट है तो हेडिंग तो चाहिए भाई, stupid and naive. Stupid and naive heading डालना है और लिखना है इसमें क्या आप लोगों को कि he was hard working and simple man but he was not able to recognise the help of the post office employees. His faith on God was so strong and unique strengthening that he was not able to think that anyone else except God can help him. ठीक है, स्टूपिड एंड नेव में इतना हेडिंग डाल के आपको लिख के याद कर लेना है। ठीक है, इसके बाद लास्ट हेडिंग आपकी चलेगी कंक्लूजन। ठीक है, लास्ट हेडिंग क्या चलेगा? कंक्लूजन। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे कंक्लूजन है। कंक्लूजन में क्या लिखना है कि Lencho was a simple hard working and innocent farmer who had immense faith in God. This faith made him ignorant from the help, helpfulness and kindness of other people. ठीक है, तो लास्ट में कंक्लूजन लिखना है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों मैं बताता हूँ कैसे आप लिखेंगे। तो इस पॉइंटों को याद करना है। ठीक है, और सबसे मेन जो बात है जो कि आप अच्छे मार्क्स ला पाएंगे कब, कि जब इसकी आप क्या याद करें, हेडिंग। क्या हेडिंग आपको याद करनी पड़ेगी इसकी, क्योंकि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला हेडिंग, पहले हेडिंग पहले याद कीजिए। पहला हेडिंग इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखना है आपको। इंट्रोडक्शन के बाद दूसरा आपको डालना है हार्ड वर्किंग।
इंट्रोडक्शन हार्ड वर्किंग, दूसरा पॉइंट में इतना आपको लिख देना है। फिर तीसरा ऑप्टिमिस्टिक, ठीक है, फिर इतना पॉइंट लिखने के बाद फेथ इन गॉड, ठीक है, इसके बाद स्टूपिड एंड नेव, फिर लास्ट में आपको कंक्लूजन लिखना था। इतना पॉइंट लिखेंगे तब जाके long important most important cover हुआ और तब जाके आपको मिलेगा फुल मार्क्स, ठीक है, छः नंबर के लिए। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी इस तरह के क्वेश्चन लिखते हैं जो कि long important very very most important. तो इस प्रश्नों को आप किसी कीमत पर तैयार करके जाना है, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आपने देखा कि हमने एक मोस्ट इंपोर्टेंट पैसेज आप लोगों को बताया और वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट एक लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया। ये दोनों प्रश्न अगर तैयार कर लेते हैं तो छः छः बारह नंबर आपका बिल्कुल इस वीडियो से आपका तैयार हो गया, ठीक है। बस इन वीडियो को डाउनलोड करके जितना प्रश्न में दो प्रश्न बताएं इसको लिख कर और board एग्जाम तक जाते जाते इसको याद कर लीजिए इन प्रश्नों को, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और मिलेंगे आपसे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।